पता नहीं ये बैड नियूस मैं कैसे दूँ लेकिन सुभा जब मैं क्रेफिश को खाना दे रहा था तब मैंने नोटीस किया हमारा क्रेफिश कुछ भी नहीं खा रहा था मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा था इसलिए मैंने थोड़ा चेक किया और मुझे यकीन नहीं हो रहा था ये कोई मूगमेंटी नहीं कर रहा है इतना सारा कोशिश के बाद सारा उमीध हार के मैं इसे निकाली रहा था तब मुझे एकुरिया में कुछ हलचल दिखाई दिया ये देखके मैं थोड़ा डर गया पर मुझे देखना ही था ये क्या है और पथर हटाते ही ये क्या ये तो हमारा क्रेफिश है पर आप पूछेंगे तो फिर ये कौन है ये है क्रेफिश का शेल जो की मोल्ड होते ही रहते है टाइम के साथ साथ जब ये बड़े होते हैं